Hello everyone, आज हम लोग स्टार्ट करने जाड़े हैं Signum Function ये 10th to 11th moving student के लिए मैं बनाड़ा हूँ बिल्कुल basic चीज़े बताएंगे हम यहाँ पे जो कि हमें यूज होता है वैसे तो class 11, 12th में इसका यूज नहीं है Signum Function का आए देखते है Signum Function क्या करता है जैसे कि हम लोग पीछले वीडियो को हम लोग क्या क्या देख चुके है Modler Function देख चुके है Greatest Integer Function देख चुके है Fractional Part of X देख चुके है आज हम लोग देखेंगे Signum Function तो Signum Function को हम लोग इस तरह से कुछ दिखाते हैं वो इस तरह से कुछ डिफाइन होता है Signum यह कहता है कि अगर X की जगा इस X की जगा अगर कोई Positive Value है अगर X कोई Positive Value है तो वो आंसर देगा 1 कोई भी Positive Value 1, 2, 3, 5, 3.5, 2 by 3 कोई भी Positive Value अगर आप X की जगा रखेंगे और उसके आगे Signum लगा हुआ है तो वो बन आंसर देगा और अगर X की जगा Negative Value डालते हैं तो वो आंसर देगा minus 1 और अगर आप X की जगा 0 Value डालते हैं तो वो देगा आंसर 0 तो इसका मतलब यह हुआ कि यह जो Signum Function है बहुत ही छोटा सा चीज है क्या कि अगर आगे Signum लिखा हुआ है और यहाँ पर X है और इस X का Value किसी ने बोल दिया कि यह Positive Value है तो आपको तुरंत इस पूरे का Value इस पूरे Signum का Value कितना हो जाएगा 1 हो जाएगा अगर किसी ने बोल दिया इस X की जगा इस X की जगा Negative Value है तो हम तुरह समझ जाएगे अगर Negative Value है तुरह समझ जाएगे क्या कि वो Minus 1 आंसर देगा और अगर इस X की जगा 0 है तो हम समझ जाएगे क्या आंसर देगा 0 देगा तो इसका मतलब यह तो आप समझती होंगे X Greater Than 0 है तो यह मतलब Positive 1 यह X Less Than 0 है मतलब X Negative है यह Equal to 0 तो है है अब हम आपको कुछ Example दिखा देते हैं जैसे माल लो कि हमने यह दे दिया कि Signum of Signum of 2 तो Signum of 2 RRS का मतलब क्या हुआ 2 is a Positive Number तो अगर यह Positive Number है तो आंसर क्या देगा अगर X Positive हुआ तो आंसर देगा यह 1 जैसे हम बोल दे Signum of Signum of क्या बोल लेते हैं 3 3.2 3.2 भी क्या है एक Positive Number है तो आंसर क्या देदेगा 1 जैसे कुछ और लेदे Signum of ले लेते हैं X Square ले लेते हैं Signum of X Square तो हम लोग यह जानते हैं X Square तो हम यह Positive Number देगा x के जगा हम कोई भी real value डालेंगे x square क्या करेगा positive value देगा तो इसका मतलब यह हुआ यह confirm जबकि x का exact value हम पो नहीं पता है लेकिन फिर भी हम यह जानते हैं कि x के जगा हम कोई भी real value यहां पर रखेंगे और उसका जो square करेंगे तो वो हमेशा positive ही होगा तो यह confirm करता है कि यह positive number है तो इसका answer क्या जाएगा 1 आ जाएगा जैसे हम यह लिलें कि signum of minus 3 तो यह negative number तो answer क्या देगा minus 1 जैसे हम यह लिलेते हैं signum of minus 2.4 जो आपको समझ में आना चाहिए 11-12 में इसका use नहीं होता है ये use होता है जेडवली मेंस advance in sub में अब ऐसा नहीं कि जेडवली मेंस में ये question पुछेगा बताएए कि signal function क्या है जी नहीं है ऐसा नहीं है वहाँ पे question बनाने के दवडान use होगा ये signal function तो आपको ये word उसे deal करना आना चाहिए ये यहाँ पर जो value है वो क्या हो सकता है कोई भी real number हो सकता है positive negative 0 हो सकता है तो हम क्या बोलेंगे कि overall हम लोग ये देखते हैं कि जो signal function है उसमें जो x होता हो belongs to r ये belongs to का symbol होता है मतलब x जो है किसी भी real number को belong करेगा लेकिन जो पुड़ा का पुड़ा signal function है signal function ये जो value देगा वो तीनी value देगा signal of x जो है वो तीनी value देता है कौन-कौन एक देता है minus 1 एक देता है 0 एक देता है 1 तो हम लोग ये कह सकता है कि अच्छा मतलब x के जगा हम कुछ भी डखेंगे signal सिर्फ तीनी value देगा या तो minus 1 देगा या तो 0 देगा या तो 1 देगा बस इसके लाबा कोई answer ये नहीं देता है हाँ, x की जगा हम कुछ भी यहाँ पर रख सकते हैं कोई भी real number हम यहाँ पर रख सकते हैं वो बस ये तीनी value देगा तो x का जो value होता है जिसको हम यहाँ पर रख सकते हैं उसको बोलते है domain यानि signal का domain हो गया are, any real number और जो domain के corresponding जो values आता है उसको बोलते है range तो इसका मतलब signal function का जो range होगा वो तीन number होगा, तीन particular number इसलिए हम उसको curly bracket बलिखे है curly bracket बलिखे है का मतलब होता है सिर्फ minus 1 बोल रहा है 0 बोल रहा है और 1 बोल रहा है इसके सिवाच होगे कोई भी number ने तो इसका अगर हम लोग ग्राफ देखना चाहिए तो ग्राफ बहुत ही आसान है ग्राफ यह है कि अगर हम लोग यह ले ले x-axis और यह रहा हमारा y-axis तो क्या देखते हैं कि x अगर 0 से बड़ा है तो signal function किता देगा 1 देगा यानि कि y के value क्या मिलेगा 1 तो 1 माल लेते हैं यहाँ पे हैं तो x का value 0 से बड़ा लेते हैं तो y बड़ाबर 1 कैसा लाइन होता है यह रहा लाइन तो इधर हम क्यों नहीं खीच रहा है क्योंकि x क्या इधर negative है हमें x positive के लिए ही 1 दिखाना है और यह रहा हम यहाँ minus 1 तो अगर x negative हुआ तो y कितना देगा minus 1 यानि कि minus 1 को यहाँ पे लिखने तो यह रहाँ minus 1 तो graph इस साइड आएगा च्योंकि x हम लोग negative ले रहे है और 0 पे तो 0 बालो देगा यानि कि 0 पे यह रहा है 0 तो यह हो गया इसका graph यह किसका graph है? यह graph of graph of signum of x तो signum of x का यह graph हो गया तो यह इसका ujw means advance in d and in set में होता है 11, 12 वे use नहीं होता है तो अगर आप लोग को यह सीखना है तो आप याद रखें अगर सिफ 11, 12 में वर्ट करना है तो आप नहीं भी याद रखेंगे तो भी कोई दिक्कत नहीं है लेकिन जानना चाहिए तो बस आज के लिए इतना ही अगर यह वीडियो आपको अच्छा लगा हो तो आप प्लिज इसको वीडियो को लाइक करें सब्सक्राइब करें चैनल को और अपने दोस्तों में सेर कर दें